नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Dream Dose में। सो, जैसा कि हम लोग कंटिन्यू सीरीज मैथ्स पे कर रहे हैं, तो मैं आप लोगों के लिए ही कंटेंट बना रहा था, तो सोचा कि दो तीन पहले आपको यूट्यूब पे भी क्वेश्चंस प्रोवाइड किया जाए और अपने आप को आप चेक करो कि आप किस लेवल पे हो। जो मैं आज Simplification आपको आपको क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, वो क्वेश्चंस बिहार के एग्जाम में, चाहे वो Daroga mains हो, आपका एक्साइज हो, इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत ही पूछे गए हैं, ठीक है। That means questions algebra के होंगे, पर उसमें आपको Simplification के आ, मतलब कंसेप्ट यूज करना है, ठीक है। तो आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे दरोगा मुख्य परीक्षा दे रहे हो, बिहार एसएससी दे रहे हो या bpsc दे रहे हो, definitely it will help you out. मैं हर तरीके से चीज़ों को आपको समझाऊंगा कि एक क्वेश्चंस को एक ही तरीके से नहीं बट कि किसी और तरीके से भी सोचा जा सकता है। इससे क्या होगा कि आपका कभी भी किसी तरीके का भी क्वेश्चन आ जाए, आप इजिली सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं ये कोर्स आ, उनके लिए कुछ लोग अभी तक हमसे अगर नहीं जुड़े, देखो अगर आप Daroga mains में डेफिनेटली है कि देखो आपको 75 तो स्कोर करना ही पड़ेगा, ये सबको पता है, ठीक है, तभी आप क्रैक कर पाओगे। तो वो 75 स्कोर करने के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है कि आप मैथ्स एंड रीजनिंग के जो 20 से 22 क्वेश्चन आएगा, मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि 22 में से 22 लाना है, ठीक है। तो अगर आप मैथ्स एंड रीजनिंग में 100% स्कोर करना चाहते हो तो ये नंबर है, इस पर आपको व्हाट्सएप करना और ये ग्रुप ज्वाइन कर लेना। ये वीडियो कोर्स ग्रुप है जिसमें मैथ्स रीजनिंग पूरा का पूरा चैप्टर, ये आप देख रहे हो, पूरा परसेंटेज से लेकर ट्रिग्नोमेट्री, एडवांस अर्थमेटिक सब कंप्लीट करेंगे, इंक्लूडिंग आपका रीजनिंग के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन है आपके सामने, आपको पहले खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को ऑनेस्टली आप सॉल्व करो, देखो क्या आप कितने समय में कर पा रहे हो, क्या आपको पाँच मिनट लग रहा है, दस मिनट लग रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऑनेस्टली पहले खुद सॉल्व कीजिएगा और प्लीज़ बताइएगा, अगर जिनका तीनों में से तीनों आपने सही किया है, डेफिनेटली है कि आपने बहुत ही अच्छे से पढ़ रखा है, ठीक है। बाकी लोग ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिन्होंने अच्छे से मतलब प्रिपेयर, उनका मैथ्स एंड रीजनिंग अगर वीक है तो, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, देखो पहला क्वेश्चन कैसे करना है, होपफुली ऑनेस्टली प्लीज कीजिएगा, पहले खुद करना है, ठीक है, नहीं तो मेरा मतलब जो मैं आ, आपको सिखाना चाह रहा हूँ आप तक पहुंच नहीं पाएगा, ठीक है। देखो तो पहला क्वेश्चन है, हर तरीके से चीजों को आपको समझना है। देखो तो है कि x plus, ठीक है, एक चीज इसको चेक कर लूं मैं। तो देखो तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि x plus one by x equal to three है, तो tan x x square plus two x plus one कैसे होगा। देखो जब भी आप सॉल्यूशन देखोगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ ये तो मुझे आता है, पर एग्जाम में अंडर प्रेशर आप ये कर पाते हो कि नहीं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखो इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आएंगे मैं हर तरीके से चीज़ों को आपको करवाऊंगा, आप ध्यान से समझना। देखो तो यहाँ मुझे दिया है x plus one by x और मुझे निकालना है यहाँ tan x x square plus two x plus one. इस टाइप के जब भी क्वेश्चन होगा आइदर इसमें आपको देखो पहला तो क्या होगा कि आपको जो भी आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ आइदर आपको इस फॉर्म में ध्यान से समझना, ये नहीं कि ऐसे होता है, आखिर क्यों ऐसा होता है, ये चीज़ भी आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। देखो तो x plus one by x कुछ इस फॉर्म में दिया होगा और आपका जो फाइनल क्वेश्चन है वो कुछ इस फॉर्म में दिया होगा। तो हमेशा याद रखना आइदर आपको जो ये वाला है, ये वाला जो आपको जिसके सॉल्यूशंस निकालने हैं, आइदर उसको इस फॉर्म में बनाना होगा या आप इसको सिंप्लीफाइड करोगे। जैसे कि देखो x plus, ठीक है, ये one by x equal to मेरा थ्री है, तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाइड करता हूँ तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और नीचे x आ जाएगा तो इधर आ जाएगा थ्री एक्स, ठीक है। तो यहाँ अगर इस तरीके से अगर आप चीज़ को देखते हो, अगर मैं यहाँ x square minus three x plus one आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ कुछ ऐसा आपको दिख नहीं रहा होगा, ठीक है, कुछ दिख नहीं रहा होगा, राइट। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको यहीं रखेंगे और इस पोर्शन को हम लोग क्या करेंगे, एक और तरीके से हम लोग सोच सकते हैं कि टेन एक्स है मेरा, तो मैं x अगर यहाँ मैं कॉमन ले लेता हूँ तो ये आ जाएगा x, ठीक है, और ये वन है तो वन के यहाँ में x है नहीं, मैंने x कॉमन लिया तो यहाँ क्या आ जाएगा, वन बाई एक्स आ जाएगा, ठीक है, राइट, इतना समझ में आया। और प्लस यहाँ आपका क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। आप इसको खोलोगे तो यही आएगा, ठीक है। तो यहाँ से x से x आपका कट जाएगा और x plus one by x के जगह हम लोग क्या रख देंगे, ये थ्री रख देंगे, ठीक है, क्या रख देंगे हम लोग यहाँ, थ्री रख देंगे, और ये आपका क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो यहाँ आ जाएगा टेन बाई फाइव, तो इसको काटोगे तो इसका आंसर टू आ जाएगा, ठीक है। इसको हम इस तरीके से भी कर सकते हैं, बट इसको मैं उस तरीके से नहीं कर पा रहा। इसको आप क्या करोगे, अगर इस तरीके से करना है तो आगे मैं समझाता हूँ। देखो इस टाइप के क्वेश्चन को देखो, अब ये सेकेंड क्वेश्चन देखो, इसे मैं दोनों तरीके से आपको समझा रहा हूँ कि अप्रोच कैसे किया जाता है क्वेश्चंस को। देखो x plus one by x equal to two है, three x x square plus two x plus one आपको निकालना है, ठीक है। तो देखो पहला सबसे जो पहला आपका जो इस टाइप के क्वेश्चंस में अप्रोच होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, जो मैंने क्या बताया आपको इसी फॉर्म में इसको चेंज करो। पहले देखो थ्री एक्स, अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, एक्स में कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, बाहर, ठीक है, एक्स अगर मैं कॉमन ले लेता हूँ तो यहाँ से क्या बचेगा, यहाँ एक्स बचेगा, यहाँ से टू बचेगा, टू को मैं बाद में लिखूंगा, यहाँ एक्स नहीं है तो यहाँ क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स हो जाएगा, क्योंकि मैंने एक्स कॉमन लिया है यहाँ, ठीक है, और अंदर में क्या आ जाएगा, फिर से टू आ जाएगा क्योंकि मैंने एक्स टोटल कॉमन लिया, यहाँ से एक्स कट गया, यहाँ से एक्स कट गया, ठीक है, यहाँ थ्री आ जाएगा और x plus one by x मुझे कितना दिया हुआ है, टू दिया हुआ है, तो इसके जगह मैं टू लिखूंगा तो टू प्लस टू यहाँ आ जाएगा, ठीक है, और ये आ जाएगा थ्री बाई फोर। तो पहला अप्रोच आपका क्या होना चाहिए, पहला अप्रोच जो होना चाहिए मुझे इसी फॉर्म में इसको मैं कन्वर्ट करूँ। अब दूसरा देखो, दूसरा मैंने आपको क्या बताया कि जब भी इस टाइप के फॉर्म में, अगर इस फॉर्म में आपको विद इन ए सेकेंड वो आएगा, ठीक है, करने के लिए किसी तरीके से भी कर सकते हैं, पर जल्दी से अगर इस फॉर्म में आपका नहीं बन रहा है, आप डायरेक्टली किस पे स्विच करोगे, डायरेक्टली बोलो इसको आपको क्या करना है, सिंप्लीफाइड करना है। तो सिंप्लीफाइड करूंगा तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस वन, इधर क्या आ जाएगा आपका टू एक्स आ जाएगा, ठीक है, आपको ये दिख रहा है क्या आ जाएगा, x plus one equal to two x आ जाएगा। अब मुझे दिख रहा है कि x square plus two x मुझे यहाँ ऑलरेडी है, उसका वैल्यू मुझे यहाँ से कितना आ रहा है, टू एक्स आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ थ्री एक्स लिख दूंगा, ठीक है, और ये एक्स स्क्वायर प्लस टू, ये एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह मैं क्या लिख दूंगा, मतलब ये वाला इसके जगह, ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह मैं क्या लिख दूंगा, यहाँ टू एक्स लिख दूंगा, ठीक है, और टू एक्स मेरा ऑलरेडी बचा होगा यहाँ, तो टू एक्स लिख दूंगा, और ये आ जाएगा थ्री एक्स और नीचे आ जाएगा आपका फोर एक्स, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा थ्री बाई फोर। तो ये चीज़ मैं समझाना ये चाह रहा था कि ज़रूरी नहीं है कि किसी ने किसी इस तरीके से बताया तो वो ज़रूरी नहीं कि वो क्वेश्चन उस तरीके से ही सॉल्व होगा, ठीक है।
हमेशा ट्राई करें कि किसी भी क्वेश्चंस को पहले आप खुद ट्राई करें और उसके बाद यही चीज़ मैं हमेशा आपको ग्रुप में भी समझाता हूँ जब मैं आपको डिटेल में पढ़ाता हूँ, ठीक है, चाहे वो अर्थमेटिक हो चाहे वो एडवांस हो। तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर। ये क्वेश्चंस बहुत बार रिपीट हुआ है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन जो मैं अभी आपको ये तीनों क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। अब देखो x plus one by x by four, पहले क्या करोगे, डायरेक्टली जो मैंने बोला पहले इसी फॉर्म में इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे, तो क्या करोगे एट एक्स, ठीक है, पहले और सोचो क्या हो सकता है यहाँ, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, इसको जो है मैं यहाँ ले आऊंगा, ठीक है, बस थोड़ा सा थिंकिंग होता है गाइस, सामने ही होता है आपका आंसर, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसको इधर ले आऊंगा, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, three x square plus three plus eight x लिख सकता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, एट एक्स इधर ऐसे ही रखूंगा, नीचे मैं थ्री कॉमन ले लूंगा, तो यहाँ आ जाएगा, सॉरी यहाँ थ्री और एक्स कॉमन ले लूंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, x plus one by x के फॉर्म में चाहिए, ठीक है। तो थ्री एक्स मैंने बाहर निकाला तो यहाँ आ गया एक्स, यहाँ से आ, यहाँ एक्स बचेगा, ठीक है, यहाँ थ्री कॉमन चला गया, बट एक्स तो यहाँ है नहीं, तो नीचे क्या आ जाएगा, वन बाय एक्स आ जाएगा, ठीक है, राइट, समझ में आया। और प्लस एट एक्स मैं ऐसे ही लिख दूंगा, ठीक है, अभी बाहर ही मैंने लिख दिया क्योंकि मैंने इस दोनों में कॉमन लिया है, मुझे इस दोनों में ही कॉमन दिख भी रहा है, ठीक है, आप ले भी नहीं सकते। तो एट एक्स में लिखूंगा और थ्री एक्स है यहाँ, ठीक है, और ये एक्स प्लस वन एक्स का क्या है मेरा यहाँ चार है, तो इसके जगह अगर मैं चार लिख देता हूँ तो क्या आ जाएगा, ट्वेल्व एक्स आ जाएगा ये, ठीक है, और प्लस ये एट, ठीक है, प्लस ये क्या आपका एट एक्स यहाँ आ जाएगा, तो टोटल कितना आ जाएगा, eight x divided by twenty x. तो यहाँ से यहाँ से कट जाएगा, ये आपका आ जाएगा, अगर आप चार से काट चार से काटोगे तो ये आपका आ जाएगा दो, और चार से काटोगे तो ये पाँच, ठीक है, तो ये आ जाएगा टू बाई फाइव। तो पहला अप्रोच, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो जो ये फॉर्म में दिया है इस फॉर्म में इसको बनाओगे। सेकंड, अगर उस तरीके से नहीं हो रहा तब डायरेक्टली मैं कैसे स्विच करूंगा, इसको मैं सिंप्लीफाइड करूंगा। अब देखो इसको मैं करूंगा तो कैसे होगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, इसको मैंने सिंप्लीफाइड कर दिया तो ये आ जाएगा फोर एक्स। अब इसका, अब मैंने फिर क्या किया, अब मैंने ये किया कि फिर से यही चीज़ को मैंने यहाँ कॉमन लिया और एक्स स्क्वायर प्लस वन, चीज़ें वही है, ठीक है, पर ये कभी कभी क्या होता है कि मतलब ये फॉर्म आपका काम नहीं करेगा, ठीक है, तो आपको हर तरीके से चीज़ें पता होना चाहिए कि ये ये क्वेश्चन इस तरीके से भी बन सकता है और चाहे तो हम इसको सिंप्लीफाइड करके इस तरीके से भी वैल्यू रख सकते हैं, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर प्लस वन जो मुझे यहाँ से मिल जाएगा फोर एक्स, यहाँ से फर्दर वैल्यू रखोगे तो ये आ जाएगा। ये तीन क्वेश्चन इसलिए मैंने डाला ताकि इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत आते हैं और ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं मैं आपको करवाऊंगा, आप यूट्यूब पे भी कराऊंगा जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा। बट अगर आपका मैथ्स एंड रीजनिंग वीक है तो वही है कि आपको ग्रुप ज्वाइन कर लेना। बाकी आ, कल मैंने आपके लिए Practice Set एक एक क्वेश्चंस में प्रीवियस ईयर से डालूँ, पूरा जीएस का मैंने डाला था, तो होपफुली आपने वो कर लिया होगा। और इसी तरीके से बढ़ते रहिए, कुछ डाउट हो तो बताइएगा। बाकी आपके लिए ग्रुप भी बना दिया गया, बस नॉमिनल चार्जेस रखा गया है ताकि सब लोग एफर्ट कर पाए, ठीक है, और हर कोई ज्वाइन कर पाए, ताकि ये प्राइस रखा गया, ठीक है। बाकी thank you so much guys, और बेहतरीन इसी तरह के वीडियो आते रहेंगे। कुछ भी डाउट हो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा।
और मैं अपना नंबर भी नीचे लिंक कर दूंगा, ठीक है। सो कुछ डाउट हो तो आप वहाँ भी मुझे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। तो thank you so much guys, study well, study hard. और प्लीज़ बताइएगा आप में से कितने लोगों ने थ्री आउट ऑफ थ्री किया, और तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। सो जय हिंद।